So welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस, जहां पे स्टडी करने वाले कि कल के दिन that is on Tuesday Nifty plus bank Nifty में क्या ट्रेड प्लान हो सकता है डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ देख लेंगे कि ऐसे कौन से स्टॉक है जहां पे इंट्राडे में बहुत अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। आ, हर बार की तरह सबसे पहले अपना एनालिसिस स्टार्ट करेंगे daily time frame in bank Nifty. ठीक है, पहले ध्यान से देखो यहाँ पे चल क्या रहा है। देखो डेली टाइम फ्रेम में हम यहाँ पे अगर फॉलो करते हैं, यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है आज का कैंडल। अच्छा आप लोग मुझे कमेंट बताना, मैं इसका नाम नहीं बोलने वाला कि what is the name of this candle जो आज फॉर्मेशन हुआ है। ठीक है, क्या ये कोई बियरिश कैंडल है, क्या ये कोई बुलिश कैंडल, पूरा डिटेल में लिख के देना कि bank Nifty डेली कैंडल कौन सा क्या नाम है, इट इज अ बुलिश और बियरिश। कमेंट में मुझे जरूर बताना। अब मैं इसका प्रॉपर्टी बताता हूँ, कमेंट में मैं अगेन आंसर अभी नहीं बोलूंगा, आंसर नेक्स्ट दिन होगा। प्रॉपर्टी बता रहा हूँ। नॉर्मली जब इस टाइप का कैंडल होता है इट शोज कि यहाँ पे फाइटिंग चल रहा है, बायर्स और सेलर का फाइटिंग चल रहा है। ठीक है, देखो ध्यान से देखना, this was a support level, fine. ये जो कैंडल फॉर्मेशन हुआ था ये खोलते ही पहले ऊपर गया, फिर बाद में इसने नीचे क्लोजिंग दिया। कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर अपना पावर दिखा रहा था, राइट। अब इसके बाद अगर नेक्स्ट कैंडल इसके नीचे क्लोज करने की कोशिश करता तो there is a huge scenario कि बहुत अच्छा फॉल हमें देखने को मिलता, बट ऐसा हुआ नहीं। इस लेवल पे अगेन बायर्स ने एंट्री करने का कोशिश किया, मतलब कहीं ना कहीं हमने पहले जैसे बोला था लास्ट वीक मैंने आपको बोला था फ्राइडे को कि अगर नेक्स्ट दिन का कोई कैंडल इस रेंज के अंदर ओपन होता है तो चांसेस आर देयर सेलर इतना पावरफुल नहीं होंगे, मार्केट इस रेंज के अंदर ही रहेगा पूरा वीक। तो अगेन कहीं ना कहीं ये जो हमने जो एनालिसिस किया कहीं ना कहीं करेक्ट हुआ, होता हुआ दिख रहा है। मैं यहाँ पे फर्दर फॉलो आउट करेंगे। नेक्स्ट दिन बस इसके नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए, नेक्स्ट दिन मतलब Tuesday को इसके नीचे ही नहीं आना चाहिए मार्केट, तो कहीं ना कहीं इस रेंज के अंदर ही रहेगा। ठीक है, चलो अब एक बार 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखते हैं कि आज के दिन क्या हुआ है। सबसे पहले first 15 minute candle, right, this one. यहाँ पे फर्स्ट 15 मिनट कैंडल था, मार्केट नीचे आया, फिर slow and steady bullish momentum आया, बट प्रीवियसली यहीं पे एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला था 43,730 700 के आसपास। बहुत ज्यादा हमें शॉर्ट सेलिंग दिख रहा था और वहीं से मार्केट एक टाइप ऑफ डबल टॉप बना के नीचे फॉल किया। फिर again just because previous support यहाँ पे था 43,500 के आसपास, मार्केट स्लो एंड स्टडी ऊपर गया, इसी रेंज के अंदर रह गया, राइट। कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर लग रहा है कि मार्केट अभी साइडवेज जा रहा है, जैसे डेली टाइम फ्रेम में देखा कि एक फाइटिंग चल रहा है, तो यहाँ भी आज फाइटिंग ही चला है। अब नेक्स्ट दिन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट दो लेवल हो जाते हैं, कौन सा, जो आज का जो हाई था ये लेवल 43,500 या 430 कंसिडर कर सकते हो। अगर हमने देखा इसके नीचे मार्केट आता हुआ दिखता है तो बिगर मोमेंटम डाउन साइड में मिलेगा फॉर इंट्राडे, और अगर हमने देखा कि ये अपसाइड में 740 750 के ऊपर जा रहा है तो एक हाँ एटलीस्ट 150 टू 200 पॉइंट का मोमेंटम दे सकता है। ठीक है, उस हिसाब से अपना इंट्राडे ट्रेडिंग प्लान करेंगे। अब देखते हैं कि कैसे मार्केट ओपन होगा, उस हिसाब से क्या प्लानिंग करना है। देखो जस्ट बिकॉज मार्केट एकदम Support resistance के मिडल में ओपन हुआ है, तो अगर हमें कल के दिन मार्केट दिखता है कि सीधा 200 पॉइंट गैप अप, मतलब 750 प्लस गैप ओपनिंग हो रहा है कहीं ना कहीं इस लेवल के आसपास, तो बस ये ऑब्जर्व करना है कि आज का जो हाई था मार्केट उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगेन अगर वहाँ पे सस्टेन करता है, हाई के ऊपर मोमेंटम करने की कोशिश करता है, तो एक हाँ एक बुलिश ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकता है। मैं ये नहीं बोल रहा कि ऊपर मार्केट ओपन हुआ तो जाके बाय कर लो, जाके सेल कर लो, नहीं, आपको वहाँ पे एनालिसिस करना है खुद से, देखना है कि मार्केट फाइव मिनट टाइम फ्रेम या फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में किस टाइप का पैटर्न बना रहा है। फाइन, अपसाइड में एक रेजिस्टेंस है, पहले बता के रख रहा हूँ फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड एक रेजिस्टेंस का काम करेगा और अगर मार्केट इसके ऊपर गया तो इंट्राडे में बहुत अच्छा मोमेंटम आ सकता है। तो data plus price action confirmation करके आप फर्दर अपॉर्चुनिटी ले सकते हो। चलो हम अगर हमने देखा कि मार्केट ना ज्यादा गैप अप ना ज्यादा गैप डाउन, सीधा यहीं पे ओपन हो रहा है, ठीक है, क्या करना है, पूरा वेट एंड वॉच करेंगे। मार्केट अगर ओपन होता है हम वेट करेंगे कि मार्केट प्रॉपरली फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड के नीचे या फोर्टी थ्री फोर फिफ्टी के नीचे आता है। अगर आता है तो वहां पे हम बेरिश अपॉर्चुनिटी देखेंगे, not for a bigger target, almost hundred to two hundred point का मोमेंटम मिलेगा, उस हिसाब से आप ट्रेडिंग प्लान कर सकते हैं। फाइन, चलो अब देखते हैं कि सर ना गैप अप तो हुआ नहीं, साइडवेज मार्केट हुआ नहीं, सीधा गैप डाउन ओपन हो गया, तब क्या प्लानिंग करना है? तब आपको एकदम वेट एंड वॉच करना है। आज का तो मार्केट ने लो बनाया था, लो कितना है फोर्टी थ्री फोर फिफ्टी या फोर सिक्सटी के आसपास, तो हम वेट एंड वॉच करेंगे। अगर मार्केट गैप डाउन के बाद फोर थर्टी के नीचे सस्टेन कर रहा है या फोर फोर्टी के नीचे सस्टेन कर रहा है, फोर्टी थ्री थाउजेंड फोर फोर्टी के नीचे सस्टेन कर रहा है, उसके नीचे कोई बेरिश पैटर्न मिलने से हम बेरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, ठीक है। नीचे की तरफ देख सकते हो फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड एक सपोर्ट का काम करेगा, तो वहां तक का एक मोमेंटम हमें डेफिनेटली मिल सकता है। फाइन, आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। तो इसको हमने डिटेल में डिस्कस किया अबाउट bank nifty. अब देख लेते हैं कि निफ्टी में कैसा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। निफ्टी को सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे क्या कर रहा है ये। देखो डेली टाइम फ्रेम में अगेन यहाँ पे हमें थोड़ा सा अपसाइड में सेलिंग देखने को मिल रहा है। हमने लास्ट कैंडल में देखा था लास्ट दिन में कि इस कैंडल में अपसाइड मार्केट गया, नीचे क्लोज किया, सेलर एंट्री किया, यहाँ भी सेम। अब इस कैंडल ने रेडी बना दिया, बोल ही रहा कि भाई मैं सेलर को लेके बैठा हूँ, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर एंट्री कर रहे हैं और यहाँ पे 15 मिनट टाइम फ्रेम आएंगे तो बहुत अच्छा पैटर्न भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो फिलहाल अभी हमें वेट करना है कि मार्केट एटलीस्ट इस हाई के ऊपर या इस लो के नीचे सस्टेन करे, तब जाके इंट्राडे में बिगर मोमेंटम मिल सकता है। अब आते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम में, देख लेते हैं यहाँ पे क्या चल रहा है। आप लोग मुझे कमेंट बताना what is this pattern called. इसको पहले भी कई बार हमने डिस्कस किया, इवन हमने स्टॉक में भी डिस्कस किया इस टाइप के पैटर्न के बारे में, ठीक है। नॉर्मली इस पैटर्न को क्या नाम देते हैं मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग कमेंट बताओ what is this pattern called. अब इस पैटर्न के हिसाब से जब भी इसका सपोर्ट या ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिलता है। फाइन, अच्छा आज का कैसे मार्केट ने मूव किया अगर हम देखें तो सबसे पहले मार्केट ऑलमोस्ट यहाँ का ही ओपन हुआ, स्लो एंड स्टडी नीचे आया, फिर गया रेजिस्टेंस के आसपास, वहां से बिगर फॉल देखने को मिला, फिर मार्केट सारा दिन साइडवेज। यहाँ पे बहुत कम चांसेस होता है किसी ऑप्शन बायर को पैसा कमाने का, मैक्सिमम टाइम यहाँ पे ऑप्शन सेलर ही पैसा कमा सकते हैं, शॉर्ट स्ट्रैंगल ले तो शॉर्ट स्ट्रैंगल बना के। ओके, आई होप यहाँ तक समझ आ गया। अब देखते हैं कि कहाँ पे मार्केट ओपन होगा, उस हिसाब से क्या प्लानिंग करना है। अगर हमने देखा कि कल के दिन मार्केट सीधा गैप ओपनिंग हो रहा है, कहाँ पे सीधा 150 पॉइंट गैप ओपनिंग हो रहा है, कहीं ना कहीं मार्केट इस लेवल के आसपास ओपन हो रहा है, ये लेवल है nineteen thousand eight hundred forty three बोलने जा रहा था, नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड या नाइनटीन थाउजेंड एट ट्वेंटी फाइव के आसपास आपको वेट एंड वॉच करना है। खुलते ही बाय बाय सेल नहीं करना है, खुलते कोई ट्रेड अपॉर्चुनिटी नहीं देखना है, आपको वेट एंड वॉच करना है कि मार्केट 19,770 या 770 को कैसे रिएक्ट कर रहा है। अगर कहीं ना कहीं यहाँ गैप ओपनिंग होने के बाद नीचे आता है, फिर यहाँ से कोई बुलिश मोमेंटम दिखाता है, तो आप स्मार्ट हो, समझ आ गया होगा यहाँ पे कैसे प्लानिंग करना है। येस, यहाँ पे एक बुलिश का अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अप साइड में एक रेजिस्टेंस ऑलरेडी बना हुआ है 19,850 का, तो वहां तक का एक मोमेंटम हमें जरूर देखने को मिल सकता है। फाइन। अच्छा, अब हमने देखा कि मार्केट ना ज्यादा गैप अप ना ज्यादा गैप डाउन इस रेंज के अंदर ओपन हो रहा है। वेट एंड वॉच करेंगे, आराम से बैठना, हाथ में हाथ रख के वेट करना कि 19,770 के ऊपर अगर कोई मार्केट जाता है, जाने से कि बाय करेंगे नहीं, वेट एंड वॉच करना है कि वहां पे कोई पैटर्न बन जाए। अगर कोई पैटर्न बनता है बुलिश, तब जाके अपॉर्चुनिटी देखेंगे। वैसे ही डाउन साइड में हम 650 का वेट करेंगे, 650 ऑलमोस्ट यहाँ पे है। अगर इसके नीचे मार्केट आता है तो बेरिश अपॉर्चुनिटी मिलते ही कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी हो सकता है। देखो मैं एकदम डिटेल्स में तो बोल नहीं सकता, this is just an analysis. Please हमारी इस एनालिसिस को ऐसा रिकमेंडेशन ट्रीट मत करना, ये मत बोलने बैठ जाना सर आपने बोला था ऊपर जाने से बाय, नीचे जाने से सेल, मैंने ट्रेड किया मेरा लॉस हो गया। अगेन मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, ये जस्ट आपके लर्निंग के लिए है। मैं कुछ लेवल बता रहा हूँ कि किस लेवल के ऊपर बुलिश देखना है, किस लेवल के नीचे बेरिश देखना है, जिससे आपको एटलीस्ट ट्रेडिंग में कोई हेल्प मिल जाए। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अ, यहाँ पे एक चीज बाकी रह गया, दैट इज गैप डाउन के सीन में क्या करना है। देखो गैप डाउन के सीन में बस आपको ये वेट करना है कि 19,660 किसका काम कर रहा है, क्या ये कोई रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अगर हम देखा कि मार्केट यहाँ ओपन होता ही ऊपर आता है और रेजिस्टेंस बनाता है, आई थिंक आप स्मार्ट हो, समझ आ गया होगा यहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटी देखना है, किस टाइप का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। नॉर्मली यहाँ से इस टाइप का मोमेंटम बनता है, तो उस हिसाब से आप अपना ट्रेडिंग प्लान कर सकते हो। फाइन, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हो, आई थिंक आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा, प्लीज वीडियो को अभी कभी लाइक करो, क्योंकि आपके लाइक से मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कंटिन्यू बेसिस आपके लिए ऐसे एनालिसिस लाने के लिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर लो, जिससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस आता रहे आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। फाइन, चलो आपको Stocks के बारे में डिस्कस करते हैं, देखते हैं कि ऐसे कौन से स्टॉक हैं जिनको अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं for the Tuesday market. Fine, तो सबसे पहला स्टॉक इन्फोसिस है। आई थिंक इन्फोसिस हमने कल के लिए भी रखा था, मतलब आज के लिए भी रखा था। अब यहाँ पे मोमेंटम क्या हुआ इन्फोसिस में, गैप अप ओपनिंग हुआ बट अपना हाई ब्रेक नहीं कर पाया। अगेन मार्केट कहीं ना कहीं इस रेंज के अंदर रह गया। अगर हम टोटल सिनेरियो देखें, अगर दो दिन का मार्केट अगर फॉलो करें, दो दिन का नहीं, सिक्सटीन हाफ से 20 तारीख का मार्केट देखो ऑलमोस्ट सेम पैटर्न बना रहा है, सेम रेंज के अंदर आ रहा है जैसे निफ्टी बन रहा था। तो कमेंट मुझे जरूर बताना what is this pattern called. Fine, अच्छा इस पैटर्न के हिसाब से नॉर्मली जब मोमेंटम आता है, निफ्टी में भी ध्यान से सुनना, यहाँ भी ध्यान से सुनना, जब नीचे का कोई सपोर्ट ब्रेक होता है, उसके नीचे कोई बेरिश पैटर्न बनाता है, तब एक बेरिश मोमेंट आता है। अप साइड में अगर कोई रेजिस्टेंस ब्रेक होता है, उसके ऊपर, उसके ऊपर जाके कोई मोमेंटम मिल सकता है। तो नीचे की तरफ इस पर्टिकुलर स्टॉक में कौन सा लेवल देखना पड़ेगा आपको, 1432 का वेट करना है। अगर मार्केट 1432 के नीचे आता है तब जाके कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी। अप साइड में थोड़ा सेफ चलने का कोशिश करूंगा। फोर्टीन फिफ्टी के ऊपर अगर मार्केट मिलता है और फर्दर कोई बुलिश पैटर्न बनाता है तब जाके कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। एक बार इसको डेली टाइम फ्रेम में देखते हैं क्या कर रहा है। आ, इसको मैं रीसेट चार्ट करता हूँ। देखो डेली टाइम फ्रेम बहुत अच्छा पैटर्न मुझे दिख रहा है। आ, यहाँ पे ना अगर इन दोनों कैंडल स्टिक का लो ब्रेक कर जाए, बहुत अच्छा मूव दोनों साइड में आएगा। अगर लो ब्रेक करे तो एक ही दिन के अंदर मार्केट ऑलमोस्ट यहाँ आ सकता है। अगर इसको फेल कर दे, अगर इनके हाई के ऊपर मार्केट चले जाए, ये जो कैंडल देख रहे हो ना ग्रीन कलर का, ऐसा ग्रीन कलर कैंडल ऊपर भी बन सकता है, ठीक है। ये जस्ट एनालिसिस। और जो नीचे का सिनेरियो था, नीचे ऐसे रेड कलर कैंडल बन सकता है। बस ये रेंज ब्रेक करने दो एक बार, बस देखना, ठीक है। It is just an analysis, again मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, जस्ट लर्निंग पर्पस के लिए। बस आप इसको फॉलो रखना, मुझे कमेंट बाद में जरूर बताना कि सर इन्फोसिस में ये मोमेंटम आया था। फाइन, चलो अगले स्टॉक में आता है। अगला स्टॉक यहाँ पे जो देख रहे हैं that is Voltas in daily time frame. देखो स्टॉक का नाम है वोल्टास। पहला स्टॉक क्या था? इन्फोसिस। हाँ, ये स्टॉक है वोल्टास। अब यहाँ पे ध्यान से देखो हो क्या रहा है। This is a support level, fine. Market आया, ऊपर गया, फिर आया, फिर ऊपर गया, फिर आया, फिर ऊपर गया, बट कहीं ना कहीं इन कैंडल्स को ध्यान से देखो क्या चल रहा है, शैडो क्रिएट हो रहा है, मतलब कहीं ना कहीं buyers entry, buyers entry, buyers entry, और आज का क्लोजिंग नियर बाय रेजिस्टेंस हो रहा है, ठीक है। ये टाइप ऑफ मुझे कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग ग्रीन कलर कैंडल लग रहा है, strong in the sentiment wise. अगर हमने देखा कि एक दो दिन के अंदर इस हाई को मार्केट ब्रेक करता है तो there is a higher possibility कि यहाँ पे एक बिगर ग्रीन कलर कैंडल बन सकता है। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि एक ही दिन के अंदर मार्केट 860, 870, 900 चले जाए, नहीं, बस बोल रहा हूँ कि बिगर मोमेंटम आ सकता है, तो आपको उसके लिए रेडी रहना पड़ेगा। 15 मिनट टाइम फ्रेम में आते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन सा लेवल आपको ध्यान में रखना है। देखो again this is a resistance level जिसको मार्केट ब्रेक ही नहीं कर पा रहा और आज के दिन लवली क्लोजिंग दिया है, बस अभी वही वेट करना है। अगर हमें नेक्स्ट दिन के लिए ये 833 के ऊपर मिलता है, फर्दर कोई बुलिश मोमेंटम देखने को मिलता है तो हम बुलिश ट्रेड ले सकते हैं। बीरिश के लिए वेट करेंगे जब तक ये प्रॉपरली 812 के नीचे नहीं आता, कोई भी अपॉर्चुनिटी बीरिश साइड के लिए नहीं देखना है, ठीक है। या तो बुलिश लेना या तो हाथ ही नहीं लगाना है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। ओके, आई होप क्लियर हो गया। चलो अब आज का लास्ट स्टॉक देखने वाले हैं। लास्ट स्टॉक है SBI. Daily time frame observe करेंगे, देखते हैं क्या चल रहा है। डेली टाइम फ्रेम में बहुत इंटरेस्टिंग लेवल में है ये स्टॉक। ये आ, कब से 2023 जून जुलाई से इसने एक सपोर्ट लेवल बनाया था। जब भी यहाँ पे आता है बाउंस बैक करता है, जब भी यहाँ पे आता है बाउंस बैक करता है, बट एक बार इसने ब्रेक कर दिया था, this was a good level, आके सीधा बाउंस बैक मारा, फिर वापस यहाँ पे आया। As an investor point of view, as a swing trading point of view आप लोग समझ गए हो यहाँ पे क्या हो सकता है, but as a trader point of view आपको दोनों चीज का मजा लेना है। यहाँ पे दो चीज हो सकता है, क्या चीज यहाँ पे देख लो। अगेन ये one type of triangle pattern ही बना रहा है। इसको मैं ध्यान से अगर इसको थोड़ा छोटा कर लूँ, मैंने नाम बोल दिया ना, मैं नाम नहीं बोलना चाहिए था, मैंने नाम ही बोल दिया पैटर्न का, ठीक है। तो वन टाइप ऑफ वही पैटर्न बना रहा है। अभी तक नहीं सुना तो आप लोग थोड़ा सा स्किप पीछे जाओ, नाम सुन लिया होगा कौन सा पैटर्न बन रहा है, नाम आप लोग बताना मुझे कमेंट में कि कौन कौन सा पैटर्न मिला है। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक में हमें वेट करना पड़ेगा कि अगर ये 562 के नीचे सस्टेन करता है तब जाके कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी मिलेगा, और अगर ये अपसाइड में 568 के ऊपर सस्टेन करता है तब जाके कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। ओके, आई होप क्लियर हो गया, क्योंकि ये नॉर्मली एक साइडवेज मार्केट है, जब भी मार्केट ब्रेक करता है अपना रेंज बिगर मोमेंटम मिलता है। As an investor point of view मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, बट जब मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करेगा बुलिश मोमेंटम दो तीन दिन के लिए सर्वाइव कर सकता है, तो आप स्मार्ट इनफ हो समझने के लिए। डाउन साइड में अगर ये 562 के नीचे जाता है इंट्राडे में बहुत अच्छा शॉर्ट सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया और कुछ ज्यादा डिटेल से मैंने बोल दिया। तो चलो आज के वीडियो में यहीं पे एंड करेंगे, फिर मिलते हैं अगले दिन में। Thank you very much.